हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ इलेक्ट्रिक सीडी डीलक्स के बारे में, जिसको दोस्तों मैंने पेट्रोल बाइक से इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर दिया है और ये गाड़ी काफ़ी सक्सेसफुल है। और इसमें दोस्तों मैंने लगाया हुआ है 750 वाट का BLDC electric motor और पावर के लिए 48 वोल्ट 29 एएच की दोस्तों battery लगाई हुई है, लिथियम आयन जो कि मैक्स वोल्ट कंपनी की है। और इसको दोस्तों चारों तरफ से हमने एल्यूमिनियम सीट से कवर कर दिया है और देखने में काफ़ी बढ़िया दोस्तों ये जो फिटिंग है वो लग रही है। motor और battery का कॉम्बिनेशन काफ़ी कमाल का है, जिस वजह से दोस्तों ये जो बाइक है बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है। इसके दोस्तों पैर के ब्रेक को हमने इस तरह से जुगाड़ करके उसके हाथ पर ही ट्रांसफ़र कर दिया है इस वायर की मदद से दोस्तों, जिस वजह से ये देखने में तो बाइक की तरह है लेकिन चलाने में एकदम स्कूटी की तरह है। दोनों ब्रेक हमें हाथ पर ही मिल जाते हैं। इस गाड़ी का दोस्तों 170 किलोमीटर तक ट्रायल किया है और ये जो ट्रायल में गाड़ी जो है वो पूरी सक्सेस हुई है। इस गाड़ी को दोस्तों आप साइड से देख सकते हैं, फ्रंट से देख सकते हैं। ये दोस्तों जो सिटी डीलक्स का पुराना मॉडल आता है उसी को हमने रिस्टोर किया है और मॉडिफाई करके इंजन से इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर दिया है। ये गाड़ी दोस्तों फुली रिस्टोर है, सारे पार्ट इसमें एकदम न्यू लगे हुए हैं और गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों वो बहुत ही कमाल की है, बहुत ही सक्सेसफुल ये मॉडल रहा। तो एक एक करके मैं आपको सारे फीचर बताता हूँ। सिंपली दोस्तों इसमें आप चाबी ऑन करके इसको ले जा सकते हैं। इसमें सेल्फ वगैरह या किक का कोई काम नहीं है, सीधा आप एक्सीलेटर लेंगे और गाड़ी जो है वो चलना स्टार्ट कर देगी। इसमें आपको तीन स्पीड मोड मिलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पहला नंबर का स्विच पे तीन स्पीड मोड मिलते हैं जो कि L for low, medium and high. तीन इस तरह से दोस्तों हमें स्पीड मोड मिलते हैं। मैं आपको तीनों स्पीड मोड जो है वो चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसका दोस्तों लो है, ये हमने इसको मीडियम पे कर दिया और ये हाई पे कर दिया। तो इस तरह से दोस्तों ये गाड़ी जो है वो चलती है। सिंपल है एकदम इसका मैकेनिज्म। motor से दोस्तों पीछे का चक्का घूमता है और इस motor में दोस्तों आपको ऑटो क्लच मिलता है। मतलब जब आप ढलान से गाड़ी को उतारेंगे या फिर एक्सीलेटर को छोड़ेंगे तो आपको कोई भी क्लच वगैरह नहीं दबाना पड़ेगा। जो चक्के का ड्रैग रहता है दोस्तों, जो रिवर्स motor घूमती है वो बिल्कुल नहीं घूमेगी, वो Free wheel की मदद से वहाँ पर क्लोज हो जाएगा। इस तरह के Free wheel को दोस्तों हमने लेथ मशीन से बनवाया है। अगर आप इस Free wheel को बना बनाया खरीदना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप इस Free wheel को खरीद सकते हैं। और दोस्तों इसको चार्ज करने के लिए यहाँ पर साइड में सॉकेट लगाया हुआ है, तो यहाँ से दोस्तों हम चार्जर की पिन को लगा के इसकी battery को चार्ज कर सकते हैं। एक बार में दोस्तों इसकी battery जो एक बार चार्ज करने पे इसकी battery जो है दोस्तों वो 80 किलोमीटर का रन देती है और चार्जिंग का टाइम दोस्तों जो है वो तीन घंटे, तीन घंटे में battery फुल हो जाती है। ये आप इसका कंट्रोलर देख सकते हैं, सारे कनेक्शन आप देख सकते हैं, सारी वायरिंग जो है वो हमने इसके बीच में फिल्टर बॉक्स की जगह पर लगाई हुई है। ये इसका कंट्रोलर है बड़ा वाला, और जो छोटा वाला आपको सामने की तरफ दिख रहा है वो इसका कन्वर्टर है जो कि 48 वोल्ट को 12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है, जिससे दोस्तों हमारे जो इंडिकेटर या हॉर्न या लाइट वगैरह है वो 12 वोल्ट के चल पाते हैं।
तो ये इस तरह से दोस्तों motor घूमती है, आप देख सकते हैं किस तरह से इसका मैकेनिज्म है। और ब्रेक जब भी हम अप्लाई करते हैं दोस्तों तो इसका पावर ब्रेक है एकदम, जिस तरह से हमें पैर में मिलता है सेम टू सेम उस उतनी ही पावर हमें अपने हाथ के ब्रेक पर भी मिलती है। तो इस तरह से ये काम करता है। जब भी हम ब्रेक दबाते हैं दोस्तों तो ब्रेक लाइट और हमारा ब्रेक एकदम ही रिस्पॉन्ड करते हैं। मैं आपको इसकी फ्रंट के सारे जो एलईडी वगैरह फ़ंक्शन में लगाए वो आपको बता देते हैं। ये इसकी पार्किंग लाइट है, ये इसकी मेन लाइट है, ये इसका हाई बीम है, हाई बीम लो बीम मिलती है। ये सारा सिस्टम हमने एलईडी लगाया हुआ है, जिस वजह से दोस्तों ये गाड़ी देखने में काफ़ी अच्छी लगती है, इसका पावर भी सेफ होता है। ये इसका आप इंडिकेटर देख सकते हैं, ये दोनों इंडिकेटर इस तरह से। तो सारे स्विचेस कंट्रोल हमें अपने हैंडल पर ही मिल जाते हैं। गाड़ी दोस्तों चलाने में काफ़ी आसान है। पहली बात तो दोस्तों ये इस गाड़ी से आपके जो गियर है वो निकल गए हैं, इस वजह से आपके जो पैर है एकदम फ्री रहेंगे। सेकंड दोस्तों हम इसकी आपको टॉप स्पीड बता देते हैं। जो टॉप स्पीड है वो 45 किलोमीटर प्रति घंटा की है और ये स्पीड काफ़ी जल्दी पकड़ती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, दो लोग हों या तीन लोग हों या फिर साथ में और कुछ सामान हो, इसकी जो लोड कैपेसिटी है वो 600 किलो है। 600 किलो वजन के साथ ये अपनी फुल स्पीड में चल सकती है। और इसके ब्रेक वगैरह हमने जो बनाए हुए हैं दोस्तों वो काफ़ी कमाल के हैं। अर्जेंट ब्रेकिंग में भी हमें इस तरह से रुकने की पावर मिलती है, स्टॉपिंग पावर काफ़ी अच्छी है इस गाड़ी में। और एक एक करके मैं आपको सारी डिटेल दे देता हूँ इस गाड़ी के बारे में। इस गाड़ी में दोस्तों साढ़े सात सौ वाट की B L D C motor लगी हुई है जो कि जी के कंपनी की है। इसमें हमने जो battery लगाई हुई है दोस्तों वो लिथियम आयन battery है जो कि forty eight volt twenty nine E H की है। और जो कंपनी है दोस्तों वो मैक्स वोल्ट कंपनी की हमने लगाई हुई है क्योंकि उसकी जो battery है वो काफ़ी अच्छा हमें बैकअप देती है। सेकेंडली दोस्तों ये जो गाड़ी है वो पुराने मॉडल की सी डी डीलक्स है जिसको हमने पेट्रोल से इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर दिया है और एकदम ही उसके नए मॉडल को एक लॉन्च दिया है। तो ये गाड़ी दोस्तों आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। इस गाड़ी में आपको हर सारे फंक्शन मिलते हैं जो कि एक नॉर्मल बाइक में रहते हैं, बल्कि आपको गियर जो है वो ख़त्म हो जाते हैं आपके। और इसकी जो रनिंग कॉस्ट आती है, रनिंग कॉस्ट मतलब आप कितना खर्च करते हैं अपने किलोमीटर ट्रैवल करने पर, तो एक रुपये के खर्च पे दोस्तों आपकी जो गाड़ी है वो बारह से तेरह किलोमीटर जो है वो आपको डिस्टेंस कवर कराती है। और जो पैसा आपका खर्च होगा वो आपका इलेक्ट्रिसिटी में खर्च होगा, जिसका पैसा आपको तुरंत नहीं एक महीने बाद चुकाना पड़ेगा जब आपका बिल आएगा। तो ये गाड़ी दोस्तों काफ़ी सक्सेसफुल है, हम इसके काफ़ी ज़्यादा ट्रायल जो है वो कर चुके हैं और इसकी जो तो जो फिटिंग है वो काफ़ी कमाल की है और हर तरह से ये गाड़ी सक्सेसफुल है। इस गाड़ी को दोस्तों कैसे आप बना सकते हैं, अगर आपके पास कोई पुरानी बाइक है तो उसमें कैसे motor battery वगैरह फिट कर सकते हैं, सारा सामान कहाँ से ख़रीदें, क्या किस battery की परफॉर्मेंस है, सारी आपको डिटेल नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। साथ ही में दोस्तों नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और कमेंट बॉक्स में अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो।
तब तक के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें, तभी आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों।